अभी हमने अपनी पिछली वीडियोस के अंदर देखा है कि सीरीज़ क्या होती है Pandas के अंदर और डेटा फ्रेम क्या होता है। तो हमने इसके बारे में ऑलरेडी बात कर लिया है, जो कि हमारी पाइथन की फाइल है, यहाँ पे सीरीज़ और डेटा फ्रेम। अब हम यूज़ करने वाले नोटबुक को। तो आगे की जो ट्यूटोरियल्स हैं उसके अंदर हम लोग नोटबुक यूज़ करने वाले हैं। तो नोटबुक के लिए आपको यहाँ पर सीएमडी पर लिखना है Jupyter-Notebook और यहाँ पर आपके सामने Jupyter-Notebook आपकी ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, आप फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं अपने हिसाब से, जिस फोल्डर में भी आप रखना चाहें। तो मैंने यहाँ पर डेस्कटॉप के अंदर रखा हुआ था, वहाँ पर एक यूट्यूब नाम से एक फंक्शन था और उसके अंदर आपको ये दो फाइलें मिल जाएंगी, जो कि है डेटा फ्रेम। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर पाइथन का कोड है डेटा फ्रेम के अंदर, और दूसरा है हमारे पास सीरीज़ करके। तो यहाँ पर आप सीरीज़ का भी कोड यहाँ पर आप देख सकते हैं। अभी हम लोग क्या करते हैं कि एक यहाँ से नई फाइल क्रिएट कर लेते हैं जो कि Jupyter-Notebook के लिए रहेगी। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, आप इसको टाइटल दे सकते हैं, है ना, अपने हिसाब से जो आप नाम देना चाहें। यहाँ पर मैं क्या करता हूँ कि सबसे पहले Pandas को इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो Pandas को इंपोर्ट करने के लिए आपको यहाँ पर लिखना रहेगा इंपोर्ट pandas as pd करके। अभी हमारे पास Pandas यहाँ पर इंपोर्ट हो चुका है। अब हमारा काम है फाइल को रीड करना। तो रीड करने के लिए आपके पास क्या है कि कुछ फंक्शंस यहाँ पे Pandas प्रोवाइड करता है। तो मान लीजिए कि मेरे पास एक फ़ाइल है, यहाँ से हम लोग एक titanic data set हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं कैगल से जा करके। यहाँ पर आपके पास एक अकाउंट होगा कैगल के अंदर और आप यहाँ से डेटा सेट डाउनलोड कर सकते हैं। डेटा सेट यानी कि जो CSV file वगैरह रहेगी वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर डेटा सेक्शन में जाना है और यहाँ से देखिए आपके पास डेटा की जो CSV file है वो आप मिल जाएगी। आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं डाउनलोड ऑल पे क्लिक करके। मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ और इसको मैं सेम फोल्डर में रखता हूँ जहाँ पर मेरी फाइल है और हमें ओपन करना है। तो यहाँ पर देखिए ये मेरे पास फाइल है, आप इसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं यहाँ पर। तो जो जिप फाइल है उसको आपको अनजिप कर लेना है। तो अनजिप करने के बाद आपको यहाँ पर डेटा मिल जाएगा। तो डेटा आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके पास डेटा पड़ा हुआ है एक्सेल्स के अंदर और आप यहाँ पर पूरी एक्सेल्स देख सकते हैं, जो जो एक्सेल्स आपको वहाँ पर आ, चाहिए होगी। तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं कि इसको ओपन करके एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपके पास काफ़ी रोज़ हैं, कॉलम्स हैं। तो अब हम इसको रीड करने वाले हैं इस पूरी फाइल को। तो आपको रीड फाइल पर जाना है और इस सेक्शन के अंदर आपको लिखना है सबसे पहले डेटा वेरिएबल्स के अंदर। तो जो हमारा डेटा वेरिएबल है उसके अंदर क्या होगा कि जो भी फाइल का डेटा होगा वो स्टोर हो जाएगा। यहाँ पे P D dot read C S V, read C S V इसलिए क्योंकि CSV हम लोग रीड कर रहे हैं। एक्सेल होता तो रीड एक्सेल करते, है ना, जेसन होता तो रीड जेसन करते। तो वो जो फाइल का नाम है वो उसके फंक्शंस का नाम सेम रहेगा। यहाँ पर हम लोग डेटा को प्रिंट करके देख सकते हैं या फिर हम लोग यहाँ पर डायरेक्ट प्रिंट भी लगा सकते हैं इस तरीके से। तो यहाँ पर आपको एक झलक से दिखा देगा कि आपके डेटा के अंदर क्या चीज़ें हैं। आप अलग-अलग फंक्शंस के साथ में इस चीज़ को देख सकते हैं, जैसे हेड फंक्शन का आप यूज़ कर सकते हैं या टेल का आप यूज़ कर सकते हैं। तो लेट से सिर्फ मैं डेटा यहाँ पर लिखता हूँ तो कुछ इस तरीके से डेटा मुझे वो रिप्रेजेंट करता है कि आपका डेटा के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं वहाँ पर, जो Jupyter-Notebook है। अगर मैं यहाँ पे डेटा हेड लिखता हूँ और कोई पैरामीटर यहाँ पे पास नहीं करता तो ये बाय डिफ़ॉल्ट आपको पाँच जो है डेटा उठा के दे देता है। अगर मैं यहाँ पर कुछ पैरामीटर पास करता हूँ कि लेट्स से कि मुझे सिर्फ दो डेटा चाहिए, पाँच नहीं चाहिए, तो यहाँ पर ये हमें सिर्फ दो डेटा आपको वहाँ पर प्रोवाइड कर देता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके पास Jupyter-Notebook के अंदर आप किस तरीके से CSV के अंदर से आप जो डेटा रीड कर सकते हैं। अब हम इस डेटा के ऊपर कुछ ऑपरेशन करने वाले हैं, यानी कि कुछ चीज़ें देखने वाले हैं समझने के लिए। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे साइज़ उसका चेक किया कि हमारे डेटा का साइज़ क्या है, तो यहाँ पे पता चल रहा है कि भाई आ, इतने का साइज़ है, यानी कि इतने रोज़ एंड कॉलम्स को मिला करके आपके डेटा का साइज़ बन रहा है। शेप आप देख सकते हैं कि कितने रोज़ एंड कॉलम्स हैं, तो यहाँ पर जो आपके रो हैं वो है एट नाइन वन और कॉलम है ट्वेल्व, यानी कि ट्वेल्व कॉलम में आपका डेटा डिवाइडेड है। तो अलग-अलग फंक्शंस आप यहाँ पर इस डेटा के ऊपर आप लगा सकते हैं, जैसे कि डेटा टाइप्स आपका जो डी टाइप्स फंक्शन है ये क्या काम कर रहा है कि उसके अंदर कौन-कौन से डेटा टाइप्स की वैल्यू यहाँ पर स्टोर है। तो हमारी जो train dot C S V है इसके अंदर आप देखेंगे कुछ इंटीजर वैल्यू है, कुछ ऑब्जेक्ट वैल्यू है, कुछ फ्लोट वैल्यू है। जैसे कि आप यहाँ पर पैसेंजर आईडी देखिए जो कि इंटीजर है, तो पैसेंजर आईडी आप देखेंगे वन टू करके है, इसलिए यहाँ पर आप इसको, इसको एज अ इंटीजर कंसिडर कर सकते हैं, है ना। सेम चीज़ सर्वाइव के साथ में देखेंगे जीरो एंड वन है तो ये भी एक इंटीजर है, है ना। पी क्लास के अंदर भी देखेंगे तो आपको इंट आपको मिलेगा, ऑब्जेक्ट आपको नेम मिल रहा है, तो नेम यहाँ पर स्ट्रिंग ना होकर के ये लोग ऑब्जेक्ट इसको ट्रीट करता है, यानी कि जो Pandas है अपना। साथ में एज को आप देखेंगे ये एक फ्लोट वैल्यू है, है ना। तो अपने पास क्या है, इंटीजर, ऑब्जेक्ट और फ्लोट, इन तीन टाइप्स के आपके पास वैल्यू है। तो ये आप देख सकते हैं अपने डी टाइप्स जो आपका फंक्शन है वो आपके Pandas के ऊपर अप्लाई करके। हेड के साथ में जो हम रीड कर रहे हैं वही सेम चीज़ हम लोग टेल के साथ में कर सकते हैं। तो हेड यानी कि ऊपर से और टेल यानी कि बॉटम से, है ना, टॉप और बॉटम देख सकते हैं। तो यहाँ पर बॉटम से आपको डेटा मिल रहा है, जैसे कि नीचे से मुझे चाहिए होगा तीन डेटा, है ना, इस तरीके से। तो आपको नीचे से ये तीन रोज़ आपको दिखाई दे रही हैं, जो आपकी आईडीज़ आप देखेंगे लगभग सेम है, eight eight eight, eight eight nine और एट नाइन जीरो करके। इस तरीके से आप जो क्या कर सकते हैं कि हेड और टेल दोनों तरफ से आप जो डेटा यहाँ पर आप प्रिंट कर सकते हैं। आप इसका सैंपल भी देख सकते हैं। तो मान लीजिए कि आप ये चाहते हैं कि मुझे रैंडमली डेटा चाहिए, तो रैंडम डेटा के लिए आपके पास एक सैंपल नाम का एक मेथड है, उसको आप यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको सैंपल टाइप का एक दिखा देगा। तो यहाँ पर आप जो भी पैरामीटर पास करेंगे, लेट से मुझे चार चाहिए, तो ये चार पैरामीटर के अंदर देखिए टू फोर्टी सेवन I D है, सिक्स ट्वेल्व है, थ्री सेवेंटी फाइव, तो ये रैंडमली डेटा उठाएगा। इससे क्या होगा कि आपको डेटा की एक्यूरेसी पता चलेगी कि मान लीजिए ऊपर और नीचे सेम डेटा है, आ, लेकिन बीच में दिक्कत है। अगर आप ऐसे अगर आप रैंडमली पिक करते हैं तो आपको आ, पूरे डेटा सेट्स में से रैंडमली डेटा उठा करके आपको ये दे देता है।
तो ये सैंपल काफ़ी यूज़फुल होने वाला है, जो कि आप यहाँ पर चार या दस या बीस आप सैंपल डेटा आप उठा सकते हैं रैंडमली अपने डेटा सेट्स के अंदर, और फिर आप उसको देख सकते हैं कि कितना वेरी कर रहा है ये सारा कुछ चीज़ें। एक होता है यहाँ पे फंक्शन डिस्क्राइब करके, तो डेटा डॉट डिस्क्राइब जो फंक्शन होता है ये क्या करता है कि ये डेटा को समझने के लिए होता है कि इसके अंदर काउंट कितने हैं, कितने रोज़ हैं, कितने ये सारी चीज़ें हैं, और मीन वैल्यू क्या है उसकी, फिर आपकी स्टैंडर्ड डिविएशन कितना है, फिर उसका परसेंटाइल मैक्सिमम वैल्यू कितना है, ये सारी चीज़ें आप डिस्क्राइब मेथड जो है वो आपको यहाँ पर प्रेजेंट कर देता है, प्लॉट कर देता है। तो आप इसके बारे में देख सकते हैं पूरा अच्छे से। आप सेम डेटा, जैसे कि आपके पास CSV फाइल में डेटा है मान लीजिए, आप उसको एक्सपोर्ट करना चाहते हैं एक्सेल सीट के अंदर, तो उसके लिए आपको लिखना टू एक्सेल, है ना। तो रीड करने के लिए रीड एक्सेल और एक्सपोर्ट करने के लिए टू एक्सेल, इस तरीके से। CSV के लिए टू CSV हो जाएगा इस तरीके से। तो मान लीजिए आप सेम डेटा आप जो है CSV फाइल में स्टोर करना चाहते हैं तो आपको टू CSV आपको यहाँ पर लिखना रहेगा। यहाँ पर आप फाइल का नाम आप यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं जो भी एक्सेल का है, और सीट नेम, तो आप एक्सेल को अगर आप ओपन करेंगे तो उसके अंदर सीट नेम भी होता है, तो आप यहाँ पर सीट नेम आप प्रोवाइड कर सकते हैं। लेट्स से मैं यहाँ पर लिखता हूँ कि टाइटैनिक पैसेंजर, है ना, इस तरीके से। तो यहाँ पर आप सीट नेम भी प्रोवाइड कर सकते हैं जो भी आपके एक्सेल के अंदर आप सीट नेम प्रोवाइड करना चाहें। साथ में आप इंडेक्स ऑफ फॉल्स लिख सकते हैं, जो भी आप यहाँ पे Pandas इंडेक्स दे रहा है उसको आप हटा सकते हैं कि भाई मुझे इंडेक्स नहीं चाहिए अपने शीट के अंदर, सिर्फ मुझे डेटा चाहिए। अब आप इसको रन कर सकते हैं। तो रन करने के बाद अभी आप देखेंगे कि ये एक एरर दे रहा है। वो एरर हम लोग देखते हैं बॉटम में जा कर के कि क्या है। तो ये बोल रहा है कि मुझे ये वाली फाइल नहीं मिली, सॉरी मॉड्यूल नहीं मिल रहा है, जो कि है ओपन पी वाई एक्सेल करके। तो इस मॉड्यूल को हमें इंस्टॉल करने के लिए क्या करना रहेगा कि आप यहाँ पर न्यू पे जाएंगे, आप यहाँ पर टर्मिनल ओपन करेंगे और यहाँ पे आप इसको पेस्ट कर देंगे, जो कि आपको लिखना पिप इंस्टॉल और अपने मॉड्यूल का नाम, जो आपके मॉड्यूल का नाम है, जो है अपने केस में ओपन पी वाई एक्सेल करके। तो अब ये क्या करेगा कि ये इस मॉड्यूल को यहाँ पर इंस्टॉल कर देगा। तो ये क्या क्यों दिक्कत कर रहा है, क्योंकि इसको एक्सेल शीट के साथ में आउटपुट देना है। तो ये क्या कर रहा है कि एक्सेल बना नहीं पा रहा है, यानी कि ये मॉड्यूल चाहिए होगा उसको, उसके बिना ये नहीं चल सकता। वापस हम लोग चलते हैं और यहाँ पे कंट्रोल एंटर प्रेस करते हैं। तो अभी देखते हैं वापस से जा कर के अपने फोल्डर के अंदर कि क्या हमें फाइल मिली है। तो हम लोग यूट्यूब फोल्डर के अंदर चलते हैं। तो यहाँ देखिए सेम नाम से हमें एक फ़ाइल मिल रही है। मैं इसको ओपन करता हूँ तो अब देखिए इसके अंदर पूरे पैसेंजर्स वगैरह आपको सभी दिखाई दे रहे हैं, है ना। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं कि आप एक एक्सेल को एक्सपोर्ट कर सकते हैं ईजिली। आप CSV फाइल में आप डेटा भेज सकते हैं या जेसन फॉर्मेट में आप जो है डेटा एक्सपोर्ट कर सकते हैं। ये आपके एक्सपोर्ट और इंपोर्ट दोनों के लिए बहुत बेटर लाइब्रेरी है, इसीलिए ज़्यादातर यूज़ की जाती है। अब आप इसको रीड कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा कि पी डी यानी कि pandas डॉट रीड एक्सेल। अब आप एक्सेल को रीड करो, पहले हमने लिखा था read CSV, इस बार हमने लिखा है रीड एक्सेल, यानी कि एक्सेल को रीड करना है, और यहाँ पे उसका नाम जो भी आपने नाम प्रोवाइड किया हुआ है, तो अपने केस में यहाँ पर ये है, और साथ में उसका सीट नेम जो आप यहाँ पर देख सकते हैं टाइटैनिक पैसेंजर जो हमने पास किया था।
क्रिएट करते टाइम, वो सेम सीट नेम आप यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको लिखना है सीट नेम और ये आपका है टाइटैनिक पैसेंजर। मैं यहाँ पर लिखता हूँ टाइटैनिक पैसेंजर। अब इसको फिर से हम लोग कंट्रोल और एंटर प्रेस करते हैं यहाँ पर। आ, तो अभी ये डेटा हमें शो नहीं होगा, हमें उसको प्रिंट करना पड़ेगा जो भी हमारे पास एक्सेल के अंदर शीट है। तो आप इसको लिख सकते हैं कि भाई एक्सेल डेटा डॉट हेड। अब हेड में से मुझे सिर्फ आप दो डेटा दिखा दो। तो अब ये जो दो डेटा है वो सेम है जो हमारे CSV फाइल में थे। तो आप CSV को भी रीड कर सकते हो, एक्सेल को भी आप रीड कर सकते हो अपने हिसाब से, जो भी आपके लिए कन्वीनियंट लगे उस तरीके से आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। एक्सेल CSV, ज़्यादा डेटा आपको CSV फॉर्मेट में मिलता है तो आप उसको एक्सेल सीट में आप उसको एक्सपोर्ट भी कर सकते हो या जो भी आपको आ, अच्छा लगे आप उनके ऊपर ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हो।